प्रिय व्यूअर्स, ये SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन upsc और स्टेट पीसीएस से संबंधित पांच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ आपको दिए जाएंगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों को। नजुंदेश्वर मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह मंदिर कर्नाटक में कावेरी नदी के किनारे अवस्थित है तथा यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। व्याख्या को देखिए। नुजंदेश्वर मंदिर को श्रीकांतेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। नुजंदेश्वर भगवान शिव का दूसरा नाम है। नजंदेश्वर मंदिर कर्नाटक के हिंदू तीर्थ शहर नंजनगुडु में कावेरी नदी के किनारे अवस्थित एक प्राचीन मंदिर है। नंजनगुडु को दक्षिण काशी के नाम से भी जाना जाता है। कन्नड़ भाषा में नानजू का अर्थ जहर होता है। नुजुंदेश्वर का अर्थ ऐसे भगवान से है जिसने हलाहल ग्रहण किया था। इस शब्द की उत्पत्ति महान सागर मंथन की कथा में हुई है। इस शहर को नंजनगुडु नाम दिया गया है, जिसका अर्थ भगवान नजुंदेश्वर का निवास है। इस प्रकार कथन एक और दो दोनों सही है और विकल्प सी इसका सही उत्तर होगा। आज के दूसरे प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। केंद्रीय दत्तक ग्रहण संसाधन प्राधिकरण केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय का एक स्वायत्त तथा वैधानिक निकाय है। अंतर्राष्ट्रीय दत्तक ग्रहण को वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में हुए हेग कन्वेंशन के प्रावधानों के अनुसार नियमित किया जाता है। किशोर न्याय अधिनियम 2015 में बाल संरक्षण संस्थानों के अनिवार्य पंजीकरण का प्रावधान किया गया है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक और तीन, केवल दो, केवल दो और तीन, उपयुक्त सभी। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। व्याख्या को देख लेते हैं। उच्चतम न्यायालय ने राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों को उन निजी व्यक्तियों तथा गैर सरकारी संगठनों के विरुद्ध कड़ी कार्यवाही करने का निर्देश दिया है जो कोविड 19 महामारी से अनाथ हुए बच्चों को अवैध रूप से गोद लेने के लिए लोगों को आमंत्रित करते हैं। न्यायालय ने कहा है कि केंद्रीय दत्तक ग्रहण संसाधन प्राधिकरण की भागीदारी के बिना किसी अनजान व्यक्ति को बच्चों को गोद लेने के लिए आमंत्रित करना अवैध है।
केंद्रीय दत्तक ग्रहण संसाधन प्राधिकरण भारतीय बच्चों को गोद लेने के लिए नोडल निकाय है। यह मुख्य रूप से अपनी संबद्ध एवं मान्यता प्राप्त दत्तक ग्रहण एजेंसियों के माध्यम से अनाथ, परित्यक्त तथा आत्मसमर्पण करने वाले बच्चों को गोद लेने का कार्य करता है। यह केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय का एक स्वायत्त और वैधानिक निकाय है, जिसकी स्थापना वर्ष 1990 में की गई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। यह राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय दत्तक ग्रहण को नियमित करता है। विदित है कि अंतर्राष्ट्रीय दत्तक ग्रहण को वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में हुए हेग कन्वेंशन के प्रावधानों के अनुसार नियमित किया जाता है, जिसे वर्ष 2003 में भारत सरकार द्वारा अनुसमर्थित किया गया था। किशोर न्याय अधिनियम 2015 में बाल संरक्षण संस्थानों के अनिवार्य पंजीकरण तथा सी ए आर ए से लिंक करने का प्रावधान किया गया है। वर्ष 2018 में सी ए आर ए ने लिव इन रिलेशनशिप में रहे लोगों को भारत से तथा भारत में बच्चों को गोद लेने की अनुमति दी है। इस प्रकार कथन एक गलत है, जबकि कथन दो और तीन सही है और विकल्प सी इसका सही उत्तर होगा। आज के अपने तीसरे प्रश्न को देखिए। लद्दाख को एक स्वच्छ, हरित तथा कार्बन न्यूट्रल केंद्र शासित प्रदेश बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं? Energy efficiency services limited, convergence energy services limited, राष्ट्रीय वनीकरण तथा पर्यावरण विकास बोर्ड या ग्रीन एनर्जी लिमिटेड। सही उत्तर है option B, convergence energy services limited तथा लद्दाख प्रशासन के मध्य लद्दाख को एक स्वच्छ, हरित तथा कार्बन न्यूट्रल केंद्र शासित प्रदेश बनाने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। समझौता ज्ञापन के तहत केंद्र शासित प्रदेश में विभिन्न स्वच्छ ऊर्जा एवं ऊर्जा दक्षता कार्यक्रम लागू किए जाएंगे, जैसे सौर मिनी माइक्रोग्रिड समाधान, ऊर्जा कुशल प्रकाश व्यवस्था, ऊर्जा भंडारण आधारित समाधान, कुशल भोजन पकाने के स्टोव तथा विद्युत गतिशीलता समाधान। प्रधानमंत्री ने वर्ष 2020 में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर लद्दाख, लेह, कारगिल क्षेत्र को देश के पहले कार्बन न्यूट्रल क्षेत्र के रूप में विकसित करने की बात कही गई थी, जबकि भारत में कार्बन तटस्थ गांव की अवधारणा पर पहले ही विचार किया जा चुका है। साथ ही केरल तथा मणिपुर के कुछ गांवों में इसे अपनाया भी गया है, जो कार्बन तटस्थ होने वाला पहला बड़ा क्षेत्र होगा। कन्वर्जेंस एनर्जी सर्विसेज लिमिटेड ऊर्जा मंत्रालय के तहत एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड की 100% स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है और इसीलिए इसका ऑप्शन बी करेक्ट आंसर था। बढ़ते हैं आज के अपने चौथे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मूंगफली की फसल रबी तथा खरीफ दोनों मौसमों में उगाई जाती है। कर्नाटक देश में मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो।
सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, पूर्वी क्षेत्र से मूंगफली के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए 24 मीट्रिक टन मूंगफली की एक खेप पश्चिम बंगाल से नेपाल को निर्यात की गई है। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा तिलहन उत्पादन के तीसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार मूंगफली का उत्पादन 2019-20 में अनुमानित निन्यानवे दशमलव पाँच दो लाख टन के मुकाबले 2020-21 में एक सौ एक दशमलव एक नौ लाख टन होने का अनुमान है। यह फसल रबी तथा खरीफ दोनों मौसमों में उगाई जाती है, किंतु कुल उत्पादन में खरीफ फसल का योगदान 75% से अधिक है। गुजरात देश में मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक है, जिसके बाद राजस्थान, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल तथा राजस्थान का स्थान है। परंपरागत रूप से मूंगफली के निर्यात में गुजरात व राजस्थान का बड़ा योगदान है। पश्चिम बंगाल से इसकी निर्यात को बढ़ावा देने से पूर्वी क्षेत्र से फसल की निर्यात क्षमता को बढ़ावा मिलेगा। इस प्रकार कथन एक सही है जबकि कथन दो सही नहीं है और विकल्प ए इसका सही उत्तर था। आज के अपने अंतिम प्रश्न को देख लेते हैं। उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण रिपोर्ट वर्ष 2019-20 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से कथन सही नहीं है? ऐसे प्रश्नों को ध्यान से पढ़िए। उत्तर प्रदेश सर्वाधिक छात्र नामांकन के साथ प्रथम स्थान पर है। कॉलेजों की संख्या के मामले में बेंगलोर शीर्ष पर है, जिसके बाद जयपुर का स्थान है। पड़ोसी देशों से आने वाले छात्रों में सर्वाधिक भूटान से आते हैं तथा भारत में उच्च शिक्षा सकल नामांकन अनुपात 27.1 है। सही कथन क्या होगा? ऑप्शन सी। व्याख्या से देखते हैं। केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण वर्ष 2019-20 की रिपोर्ट जारी की है, जिसके अनुसार भारत में कॉलेजों की संख्या के मामलों में शीर्ष आठ राज्य उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और गुजरात है। बेंगलोर शहरी जिले कॉलेजों की संख्या के मामलों में शीर्ष पर है, जिसके बाद जयपुर का स्थान आता है। उच्च शिक्षा में 19.6 मिलियन बालकों तथा 18.9 मिलियन बालिकाओं के साथ कुल नामांकन 38.5 मिलियन होने का अनुमान है। कुल नामांकन में महिलाओं की संख्या उनचास प्रतिशत है। सर्वाधिक छात्र नामांकन के साथ उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर आता है, जिसके बाद महाराष्ट्र और तमिलनाडु का स्थान है। भारत में उच्च शिक्षा सकल नामांकन अनुपात 27.1 है, जिसकी गणना 18 से 23 वर्ष के आयु वर्ग के आधार पर की जाती है। सकल नामांकन अनुपात उच्च शिक्षा में नामांकन के लिए पात्र आयु वर्ग के छात्रों का प्रतिशत है, जो 2019-20 में 27.1 प्रतिशत, दो उन्नीस में छब्बीस दशमलव तीन प्रतिशत तथा 2014-15 में चौबीस दशमलव तीन फीसदी था। पड़ोसी देशों से आने वाले छात्रों में सबसे अधिक नेपाल अट्ठाईस दशमलव एक प्रतिशत से आते हैं। इसके बाद अफगानिस्तान नौ दशमलव एक प्रतिशत, बांग्लादेश चार दशमलव छह प्रतिशत, भूटान तीन दशमलव आठ प्रतिशत तथा सूडान तीन दशमलव छह प्रतिशत का स्थान है। उच्च शिक्षा में लिंग समानता सूचकांक 2018-19 में एक दशमलव जीरो जीरो के मुकाबले 2019-20 में एक दशमलव जीरो एक है, जो पुरुषों की तुलना के सापेक्ष पात्र आयु वर्ग की महिलाओं के लिए उच्च शिक्षा पहुंच में सुधार को दर्शाता है। इसका सही विकल्प था ऑप्शन सी।